मैं आपको बहुत अफसोस की बात कहना चाहता हूँ जो मेरे दिल का दर्द है एक दिन मैं कानपूर रेलवे स्टेशन पर उत्रा था एक व्याख्यान देने के लिए गया था कानपूर आप जानते हैं कि एक जमाने में करांतिकारियों का घर था नाना साथ पेश्वात आतिया टोपे जहां सीगरानी लक्ष्वी भाई ये सब कानपूर में एकठे होकर आजादी की योजनाएं बनाया करते थे बहुत है थे हासिक शहर है तो वहाँ एक बार मैं व्याख्यान देने के लिए तो रेलवे स्टेशन पे उत्रा तो रेलवे स्टेशन के बाहर निकला तो वहाँ चाए की कुछ दुकाने हैं आप कभी जाएंगे तो आपको भी दिखाई देंगी तो एक चाए की दुकान के सामने से मैं गुजर रहा था मेरा अचानक से मोबाईल फोन बज़ गया मैंने रुक के उस मोबाइल फोन को सुनना शुरू किया तो एक कान से मैं मोबाइल फोन सुन रहा था दूसरे कान से एक चाय की दुकान पर एक मा और एक उसकी बेटी आपस में बातें कर रहे थे। के सीमा समझा रही थी कि हम गरेव इसलिए हैं कि भगवान ने हमको ऐसा बनाया तो मुझे थोड़ा सा क्रोध आ गया मैंने उन की बातों में हस्तक Auntyya और मैंने कहा कि भगवान ने आपको गरीब नहीं बनाया हमारे देश की साशन व्यवस्ता ने आपको गरीब बनाया सरकार अगर भगवान ने आपको गरीब बनाना होता तो भारत में आपको जनम क्यों देता पाकिस्तान में पैदा कर देता बंगला देश में पैदा कर देता अफरीका में पैदा कर देता इंडोनेशिया मलेशिया में पैदा कर देता आपको भारत में जनम क्यों दिया उस भगवान जो स्वर्ण भूमी है, जो पुर्ण भूमी है, जो शहीदों की भूमी है, महापुर्शों की भूमी है, जो हजारों साल तक सारी दुनिया का केंद रही है, ऐसे देश में आपको जनम मिला है, तो ये तो आप भूल जाएए कि भगवान ने आपको गरीब बनाया, इस देश क सरकार की नीतियां हैं जिनोंने आपको गरीब बनाया तो ऐसी बात जब मेरी उनकी शुरू हुई तो मैंने उनका परिचे पूछ लिया आप कौन है कहा के रहने वाले हैं ये चाई की दुकान कब से चलाते हैं वगएरा वगएरा जब उनकी परिचे दिया तो मेरे पैर के नीचे की जमीन हट गई मुझे ऐसा लगा कि मैं कहीं बहुत नीचे गिर गया हूँ वो मा ने उस बेटी ने परिचे दिया कि हम तात्यां टोपे के वन्शज हैं और हमारी गरीबी ने हमको चाई बेचने के लिए मजबूर किया है उस दिन मैंने अपने आप से यह पूछना शुरू किया कि तात्यां टोपे के वन्शज अगर इस देश में चाई बेच रहे हैं कौन सी आज़ादी की बात हम कर गए और उससे ज़्यादा क्रोध मेरे मन में इस बात का है कि तात्यां टोपे जिन्होंने पूरी जवानी इस देश के लिए अपनी लगाई आप जानते हैं सबसे देर में पकड़े गए तात्या टोपे 1857 का जो करांती का संग्राम हुआ नाना साथ पेश्वा के कंदे से कंदा मिलाकर जन्होंने काम किया नाना साथ पेश्वा को जहांसी गिरानी लक्ष्वी बाई को जहलकारी बाई को सारे उनके सहीयोगियों को शहादत हो गई सबसे अंत में तात्या टोपे पकड़े गए थे इतने कुशलता के साथ उन्होंने आजादी की लड़ाई का नेतर तो किया था और उनके परिवार के लोग चाय बेचें इस देश में अपना जीवन चलाने के लिए और इसी देश में ऐसे कई लोगों को मैं जानता हूँ आप जानते हैं जिनोंने अंग्रेजों की सरकार के साथ सहयोग किया था देश को गुलाम बनाने में जिनोंने अंग्रेजों की सरकार को सहयोग दिया था इस देश के क्रांतिकारियों को मरवाने में वो लोग इस देश में मुख्य मंत्री बनकर राज करें उनके परिवारों के लोग केंद्रिय मंत्री बनकर इस देश में राज करें आप जानते हैं एक इस देश में सिंधिया परिवार है जिसने अंग्रेजों की कितनी मदद की है अंग्रेजों से कितनी बफादारी उन्होंने निभाई है 1857 की लड़ाई में एक तरफ करांतिकारी लड़ रहे थे दूसरे तरफ सिंधिया परिवार की फौज अंग्रेजों के साथ करांतिकारियों के खिलाफ लड़ रही थी उस सिंधिया परिवार के बड़े बड़े लोग देश में मुख्य मंत्री बने प्रधान मंत्री के साथ केंद्रिय मंत्री बने और तात्या टोपे के परिवार के लोग चाहे बेचें इस देश में सिंदिया परिवार की तरह इस देश में एक और परिवार है पटियाला राजगराना जिसको कहा जाता है जिन्होंने अपनी पूरी फौज, पूरी सेना अंग्रेजों को दान में दे दी एक करोड सौन मुद्राईं अंग्रेजों को दी थी उस 1857 की करांती के किलाफ काम करने के लिए उस पटियाला परिवार के लोग मुक्यमंतरी बने पंजाब के और तात्या टोपे के परिवार के लोग चाय बेचें इस देश में आज़ादी के 63 साल के बाद अगर यही है तो कैसे कहें देश आज़ाद होते हैं कर दो कर दो कर दो किलाद बाद दो है